Hemant Soren जी जब पाँच साल का कार्यकाल गुजरने वाला है, कल परसों अब इलेक्शन का टाइम है, असेंबली अब नज़दीक हो गया है, तेरह तारीख को यहाँ का के विधानसभा का इलेक्शन है, और बोलते हैं कि आदिवासी को हम बचाएंगे, आदिवासी का मूल अधिकार को लौटाएंगे। तो आदिवासी का वो बचाएंगे कैसे? आदिवासी को तो और वो गड्ढे में ढकेलना चाहते हैं। कैसे? आदिवासी का ज़मीन लुटा रहा है, आदिवासी का बहु बेटी अभी इस समय में सुरक्षित नहीं है, तो आदिवासी के हित कहाँ सोच रहे हैं? आदिवासी देखिए, यहाँ हमारे आदिवासी भाई लोग जितने, ये देखिए मेरा मकान खुद है, मेरे भतीजा अपना घर सब पड़ोसी का है, सबका मकान यही दिख रहा है। सभी लोग यहाँ अबुआ आवास था, अबुआ आवास में हम कितना पैरवी किए, बोले कि भाई आप अपने स्तर से ब्लॉक में जाके जाके देखिए, और अगर मेरा अबुआ आवास मेरा भतीजा मेरा घर का आदमी का देने लायक है, ऑलरेडी सूची में नाम है, अगर देने लायक है तो दीजिए, लेकिन सर्वे कीजिए, और देने लायक नहीं है तो मत दीजिए। इसके लिए आप सर्वे जाके देखिए। उसके लिए हमको मांगे एप्लीकेशन, बीडीओ साहब एप्लीकेशन हम लिख के वहाँ दिए कि भाई देखिए सर, हम एप्लीकेशन लिख दे, अभी भी मेरे पास रिसीविंग है। बोले कि ठीक है, हम एक सप्ताह के अंदर आपका यहाँ सर्वे करवाएंगे, देखेंगे, भेजेंगे जांच के लिए पंचायत सचिव को। अभी तक दो महीना हो गया, पंचायत सचिव अभी तक आए नहीं। तो जब मेरा लिस्ट में नाम रहते हुए भी अब आवास मेरा घर कच्चा मकान है, और बोले कि अगर देने लायक है सर जांच में तो जांच करके हमको दिया जाए, और नहीं देने लायक है तो मत दीजिए, लेकिन जांच कीजिए। अभी तक नहीं आए तो आदिवासी का क्या हित चाहेंगे? इससे ज़्यादा और हम क्या बोलेंगे? दूसरी बात है कि आदिवासी को बोलते हैं कि अब पढ़ाई लिख पढ़े लिखे इंसान को नौकरी देंगे, बहू बेटी के लिए सुरक्षा रखेंगे। तो कोई बहू बेटी आज जितने भी धर्मांतरण हो रहे हैं हमारे आदिवासी बहू बेटियों के बीच, और कि कोई गैर आदिवासी उसको अपना प्रेम जाल में फंसा के या तो प्रेम प्रसंग प्रसंग करके उसको ले जाके उसके साथ अत्याचार कर रहा है, उसके लिए कोई एक्शन सरकार नहीं ले रही है। तो बोलते हैं कि आदिवासी का हम हित चाहते हैं, तो कैसे हित चाहेंगे जब आदिवासी का हमारे बेटी बहू सुरक्षित ही नहीं है, तो फिर हित कैसे चाहेंगे वो? बस, या और इससे ज़्यादा क्या बोले हम।
जैसे Hemant Soren दावा करते हैं कि मैं तो आदिवासी का बेटा हूँ।
तो ठीक है, आदिवासी का बेटा हूँ कहने से नहीं ना हो जाएगा। आप आदिवासी का अगर बेटा सही में हैं तो आदिवासी का जो अधिकार है उसको आप देखिए, तब ना जाने कि यार आदिवासी का हित में आप सोचिए, तब ना जाने कि भाई हाँ आदिवासी का बेटा हैं।
आदिवासी केवल कह देने से नहीं ना होगा। जैसे वो कहते हैं कि हम आदिवासी का बेटा हैं, तो आदिवासी का बेटा है तो खुद ब खुद उनको तो जानना चाहिए कि भाई हम आदिवासी जनजाति हिंदू हैं या नहीं है। जैसे हम बोलते हैं कि भाई डंके के चोट में जब से मेरा जन्म कर्म हुआ, मेरा प्रथा जब से शुरू हुआ, जब से संविधान बना, तब से आज भी हम हिंदू हैं और पहले भी थे और आगे भी हम हिंदू ही रहेंगे।
आप हिंदू हिंदू कर रहे हैं, धर्म परिवर्तन सबसे ज़्यादा तो आदिवासियों का होता है झारखंड में।
यही बात तो हम बोलना चाह रहे हैं कि जब आदिवासियों का धर्मांतरण जब वो कर रहे हैं, हम लोग बार बार उनसे आग्रह कर रहे हैं और बोलते हैं कि भाई हम लोग आदिवासी हिंदू हैं, लेकिन अगर वो आदिवासी कहते हैं हम हिंदू नहीं हैं तो साबित करे कि करवाएँ कि भाई जो हिंदू नहीं है तो कैसे नहीं है और जो हिंदू हैं तो कैसे हैं, कैसे हैं। अगर हमको बोले हैं कि भाई हम हिंदू कैसे हैं तो हम साबित करेंगे कि भाई जब से वो बोलते हैं, बहुत सारे आदिवासी कहते हैं और उनका अब सरकार क्या कहते हैं, अपने आप को बोलते हैं आदिवासी के बेटा, लेकिन अपने आप को हिंदू समझते हैं या नहीं समझते हैं। अगर अपने आप को अगर हिंदू समझते हैं तब तो जैसे हम लोग एक डिलिस्टिंग का मांग किए, डिलिस्टिंग का मामला अभी चल रहा है कि भाई जो धर्मांतरण करके ईसाई या मुस्लिम धर्म अपना लिया है वो आदिवासी का आरक्षण से स्वतः उसको निष्कासित किया जाए।
मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा, इस बार जब इलेक्शन है तो क्या सोच है आदिवासियों की? क्योंकि हर आदमी तो आदिवासी वोटर को लुभाने में लगा हुआ है।
देखिए, आदिवासी का को तो एक तरह से देखा जाए तो वोट बैंक की तरह यूज किया जा रहा है, क्योंकि आदिवासी सीधा साधा आदमी है, सीधा साधा पब्लिक है, सभी जानते हैं। तो आदिवासियों को वोट बैंक इसलिए किया जा रहा है कि अभी अभी वर्तमान में पाँच साल जो सरकार बनी झारखंड मुक्ति मोर्चा झारखंड की जो Hemant Soren, पाँच साल ये अभी जो मैया योजना की जो योजना निकाले, एक महीना पहले जो एक हज़ार रुपया मैया योजना दे रहे हैं, तो पाँच इससे पहले भी पाँच साल में भी दे सकते थे, लेकिन जब चुनाव जब नज़दीक आ गया तो वो पाँच साल जब गुजर जाने के बाद अब जान रहे हैं कि भाई मेरा काल्य का, का कार्यकाल अच्छा नहीं रहा, तब अभी एक महीना पहले अपना मैया योजना का एक हज़ार रुपया देने का वो वोट बैंक प्रलोभन, वो पैसा ये अपने लिए किसी का हित के लिए नहीं, अपने स्वार्थ के लिए कि भाई ये मेरा वोट बैंक एक प्रलोभन है, क्योंकि जानते हैं कि आदिवासी महिला हो या जेंट्स हो सभी होते हैं भोले भाले। एक हज़ार रुपया देंगे तो हमको वोट बैंक वोट देंगे और अपना मेरा वोट बैंक का यूज करेंगे, और फिर जैसा उन लोग का उत्पीड़न या शोषण उसके पीछे उनका ध्यान नहीं है।
कल्पना सोरेन ये कहती है कि Hemant Soren आदिवासियों का सर नहीं झुकने देंगे।
तो वही तो बात है कल्पना।
तो सर सर झुका है या नहीं झुका है? आप जो गांव की हालात हैं, ये मकान नहीं मिला है, आप लोग टीन के सेट में अभी तक रहते हैं, और गांव में विकास पहुंचा है या नहीं पहुंचा है?
देखिए, कल्पना सोरेन कहती हैं कि Hemant Soren आदिवासियों का सर नहीं झुकने देंगे, तो उनको तो ये देखना चाहिए अपने आप को कि आदिवासी का सर कैसे नहीं झुकेगा? आज के डेट में उसकी बेटी बहू, आदिवासी के बेटी बहू जो है सुरक्षित नहीं है, उनके पीछे शोषण हो रहा है, शोषण हो रहा है, किसी का बलात्कार, किसी का रेप, किसी के साथ दुर्व्यवहार। आदिवासी जनता जैसे बोलते हैं कि घर, जब अभी देख रहे हैं हम लोग को झुग्गी झोपड़ी, तो आदिवासियों का सर कैसे ऊंचा होगा? ये झुग्गी झोपड़ी देख में रह के ही उसका सर ऊंचा होगा। दूसरी बात है, कल्पना सोरेन कहती है कि हम आदिवासियों का सर नहीं झुकने देंगे, तो अपना घर में भी तू झाँक के देख सकते हैं। जैसे उनकी हमारे विष्णु गुरु और हमाननीय शिबू सोरेन और उनके बेटे माननीय मुख्यमंत्री जो अभी हम लोग वर्तमान में जो मुख्यमंत्री Hemant Soren जी है, उनकी भाभी सीता सोरेन के, के साथ जो दुर्व्यवहार, उन्हीं का पार्टी का जो इरफान खान जो जो अभद्र व्यवहार, हम लोग का मुँह से तो उस तरह का वाणी नहीं निकल पाएगा, क्योंकि हम लोग का ऐसा संस्कार माता पिता और और समाज वैसा दिए नहीं है। तो अपना घर का वो इज्जत को, अपना सर को ऊंचा नहीं करने पा रही है, तो आदिवासी पूरे झारखंड देश के आदिवासियों के सर को क्या ऊंचा करेंगे वो?
आदिवासियों के यानी लोगों पर कहीं ना कहीं इस चीज़ का प्रभाव पड़ा है जो सीता सोरेन के बारे में कहा गया और Hemant Soren तब भी कुछ नहीं कर पाए, महिला सम्मान घर में ही नहीं कर पाए।
बिल्कुल हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट। हम हमारे घर में नहीं कर पाए। अभी हमारे घर में कोई आदमी आया और मेरे घर का बेटी बहू को अभद्र व्यवहार करके अगर बोले और हम वहाँ प्रेजेंट रहेंगे सामने, तो हम उसको हम धक्के मार के, झापड़ मार के, लात मार के निकाल देंगे। ये चीज़ Hemant Soren जी को और कल्पना सोरेन जी को अपना घर में झाँक के देखना चाहिए कि उन्हीं का मंत्री, उन्हीं का पार्टी, उन्हीं का घर में जिस थाली में खाए उसी थाली को छेद करने के लिए पले तुले हुए हैं, और उसी के खिलाफ वो भी ऐसा भाषा हम लोग जो कि सोच नहीं सकते हैं।
आपका क्या नाम है?
अनंत कुमार महतो।
अनंत कुमार महतो। अनंत कुमार महतो जी, आपका कौन सा मकान है?
मकान तो मेरा उधर है,
उधर है। कच्चा मकान है कि कैसा है?
कच्चा भी है, थोड़ा सा पक्का भी है।
क्या सोच रहे हैं इस बार वोट को लेकर के? आदिवासियों पर फोकस है भाजपा का, कांग्रेस का, हेमंत का।
हेमंत सरकार को क्या देंगे? उसका अपना बेटी बहन का तो ठेकान नहीं है। हम लोग जो जैसे भी मोदी रखे, हम लोग मोदी जी को वोट देंगे।
मोदी जी को वोट देंगे, जैसे भी मोदी रखे।
जी हाँ,
क्यों ठिकाना नहीं है उनका अपना? तो मुख्यमंत्री हैं, वसंत सोरेन, कल्पना सोरेन सब विधायक हैं।
है तो, लेकिन मान के चलिए जैसे थोड़ा दिन के पहले चंपई सोरेन जी मुख्यमंत्री थे, पार्टी वो छोड़ दिए, बीजेपी में चले आए। क्यों आए? अपना उनका घर का बेटी बहन को ठिकाना नहीं है। जैसे हमारे प्रदीप बाबूजी बोले कि सीता सोरेन के बारे में अभद्र व्यवहार किया गया, सीता सोरेन उससे अलग हो गए। तो आप बताइए कि हमारे मुख्यमंत्री रहते हुए भी क्या फैसिलिटी है?
क्या फैसिलिटी? कोई फैसिलिटी नहीं मिली पाँच सालों में?
नहीं, कुछ भी फैसिलिटी नहीं मिली है।
गांव में विकास, रोजगार,
वो सब कुछ नहीं हुआ है। न कुछ रोज़गार अभी तक मिला है, ना कोई गांव का विकास किया है।
अस्पताल कोई यहाँ पर मिला हो आप लोगों को सरकारी?
अस्पताल तो पहले ही से है।
पहले से।
हाँ।
अच्छा अच्छा, ये बताइए कि आदिवासी का विकास कौन सी पार्टी में हुआ है, कौन सी पार्टी में हो सकता है?
अभी देखिए, हमारे समझ से जहाँ तक हुआ है बीजेपी के द्वारा ही हुआ है।
क्या क्या विकास हुआ था बीजेपी सरकार?
बीजेपी के द्वारा मान लीजिए जैसे उजाला योजना मिला, बाथरूम मिला, रोड मिला, बिजली मिला और बहुत सारी चीज़ मिला है। हम कितना को बताएं अभी।
लेकिन ये मैया सम्मान योजना तो Hemant Soren भी दे रहे हैं ना?
दे रहे हैं तो पाँच साल तक कहाँ थे वो? अभी जब वोट नज़दीक आ गया है तो वोट चापलूसी के लिए जो है सब मैया जो जन सम्मान निधि निकाले हैं,
उसी के लिए निकाले हैं।
उसी के लिए निकालबे किए नहीं तो पाँच साल तक, पाँच साल बीत गया, यहाँ पाँच साल तक में अभी कितना हो मैया योजना निकला है। अभी एक महीना वोट का समय है और अभी अभी निकाले हैं, क्या समझेंगे हम लोग?
Hemant Soren कहते हैं मैं आंदोलनकारी का बेटा हूँ और मेरे से अच्छा झारखंड को कोई नहीं जान सकता, मैं, मेरी पार्टी क्षेत्रीय पार्टी है। तो आपको क्या लगता है, वो घर के व्यक्ति हैं तो उनको जिताना सही रहेगा?
हम्म। जी नहीं।
क्यों?
हेमंत
चप्पा चप्पा जानते हैं झारखंड का?
जी नहीं, चप्पा चप्पा जानते हैं तो हम लोग को जब नहीं जानेंगे तब तक हम लोग कैसे विश्वास करेंगे कि हम चप्पा चप्पा को जानते हैं?
नहीं जाना आप लोगों को।
नहीं। हम लोग को दुख सुख का अब मान के चलिए कि देखिए हम लोग का अगर थोड़ा मोड़ा, हम लोग छोटा मोटा किसान हैं, थोड़ा मोड़ा ज़मीन है, लेकिन सिंचाई के लिए पानी नहीं है।
पानी की सुविधा
अब ब्लॉक में हम लोग जैसे अप्लाई करते हैं तो ब्लॉक का तो जानिए रहे हैं कि मान के चलिए घूसखोरी इतना ज़्यादा है कि हम घूसे देते रह जाएंगे, लेकिन ना हम पानी का व्यवस्था कर पाएंगे और धीरे में कुआं गिर जाएगा, फ़ायदा क्या होगा? इसके लिए कोई देख रेख नहीं है सरकारी अफसर लोग को।
कोई दो देख देखिए कितने लोग हैं जो गरीब लोग हैं झारखंड के, वो भ्रष्टाचार से ज़्यादा परेशान हैं, है ना? भ्रष्टाचार से बहुत परेशान हैं, जहाँ जाएं वहीं पे पैसा मांगा जाता है पहले,
बहुत परेशान, पैसा मांगा जाता है।
इसलिए गरीब आदमी सुविधाएं नहीं ले पाता। तो क्या लग रहा है, परिवर्तन होना है इस बार?
सरकार का, झारखंड सरकार का तो परिवर्तन एकदम होना चाहिए।
कैसी सरकार चाहिए?
बीजेपी का सरकार चाहिए।
कहाँ देखा बीजेपी का काम आपने?
बीजेपी का काम कैसे नहीं देख रहे हैं? हम तो आपको बताएं कि मान के चलिए हम लोग को बाथरूम मिला, रोड मिला, बिजली मिला, आवास मिला, बहुत तरह का चीज़ मिला है।